Promotion of Indian languages, art and culture, इस सेमिनार का आयोजन करने वाले आयोजकों में एचओडी रेणु जौहरी तथा उनकी समस्त विभाग की टीम को मैं बहुत बहुत बधाई देती हूँ। और मंचस्थ चेयरपर्सन प्रोफेसर स्वतंत्र शर्मा जी, उनके साथ शशि कुमार जी और राकेश कुमार शास्त्री जी जो इस सत्र में हैं, मैं सबको नमन करती हुई अपनी बात प्रारंभ करूंगी। बहुत ही गंभीर विषय है कि जो नेशनल एजुकेशन पॉलिसी बन रही है, जिस पे विचार लगभग 40 सालों से हो रहा था, लेकिन अब मौका आया है कि मैकाले की उस, जिसको हम कहते हैं कि चित्रस्थ धेनु की तरह जो पद्धति हम पे लागू कर दी थी, एजुकेशन पॉलिसी हम पे लागू कर दी गई थी, उसके जो परिणाम और दुष्परिणाम सब देखने में सबको समझ में आते हैं। इसीलिए ये विचार मंथन जो है वो हर स्तर पर प्रत्येक विश्वविद्यालय में हो रहा है, जिसमें अनुच्छेद 20 की जो बात की है, भाषा, कला और संस्कृति के संवर्धन को आ, कैसे बढ़ावा मिले और उसको पाठ्यक्रमों में किस तरह से शामिल किया जाए, ये एक बहुत विचारणीय और ज्वलंत विषय है, क्योंकि इसके पाठ्यक्रम अभी निर्धारित हो रहे हैं, कुछ हुए हैं, कुछ हो रहे हैं। कहीं कहीं जगह मुझे भी मौका मिला बोलने के लिए और कुछ सजेस्ट करने के लिए। तो आज के इस सत्र में भाषा क्योंकि मुख्य है और उसी के साथ कला और संस्कृति, ये तीनों जो हैं वो अलग अलग पहलू नहीं हैं। भले ही ये तीन अलग विषय पढ़ाए जाते रहे हों, कला अलग है, उसमें भी संगीत अलग, चित्रकला अलग, ये अपना नाटक अलग, तो इतने विभाग, सब विभाग जो बना दिए गए थे, एक दूसरे के वो ब्रांचेस ही थे, लेकिन उनको अलग अलग पनपने के मकसद से होगा या क्यों, उनको अलग अलग बना दिया गया। बीच में भाषाओं का संबंध टूट गया। आज स्थिति क्या है कि जितने भी भाषा विभाग हैं, भले ही वो संस्कृत हो, भले ही वो क्षेत्रीय भाषा हिंदी हो, पंजाबी या जो भी क्षेत्रीय भाषा हो, आज उनको बार बार उनके संरक्षण संवर्धन की बात हो रही है। वो इसलिए, उसका कारण है बहुत बड़ा कि हमारी भाषाओं में हमारी जो भाषाएँ जितनी भी प्रचलित हैं, भारतीय भाषाओं की मैं बात करती हूँ, तो उनके बीच में, उन्हीं में ही हमारी कलाओं का अस्तित्व है। संगीत तो भाषा के एकदम साथ ही है, क्योंकि भरत ने कहा था स्वरताल पदात्मकम गांधर्वम। संगीत वही है जिसमें स्वर है, लय है और साथ में साहित्य है, पद है। भले ही इंस्ट्रूमेंटल में आज अलग से ब्रांच बन गई है, लेकिन उसमें भी एक साहित्य का कुछ पुट रहता ही है। और जो भाषा में जो साहित्य है उसमें ही सारी सांस्कृतिक चेतना हमारी जो है, एक्चुअली जो भाषा का विषयगत उसकी विशेषता है, वही हमारे संस्कृति के मूल सिद्धांत हैं। इसलिए मैकाले की जो पद्धति थी उसमें यही विचार किया गया था कि भारत की भाषाओं का कैसे हम निराकरण करें और भारतीय संस्कृति का कैसे निरादर हो सकता है। ये सारी पॉलिसी, इसीलिए भाषाओं का अनादर इतना हुआ कि यहाँ के लोग स्वयं हम अपनी भाषाएँ बोलने के लिए क्या होने लगे, कतराने लगे, उनसे बचने लगे। नतीजा ये हो गया कि एक भाषा जो थोप दी गई, उससे अभी मैं उद्घाटन सत्र में सुन रही थी ये समस्याएँ कि हमारे पास जो थोप दी गई भाषा, उससे क्या हो गए, हम लोग ना आर्टिस्ट पैदा हुए, ना हम साहित्यकार पैदा हुए, ना हम उतने कलाकार पैदा हुए, और पैदा क्या हो गए, क्लर्क पैदा होने की नीति ये थी। ये बिल्कुल सत्य है। मैं उन विद्वान को प्रणाम करती हूँ जिन्होंने इस बात को छेड़ा है। मैं अपने विषय पे आती हूँ। यदि हम भाषाओं के मूल को देखें तो पेपर तो मैंने बहुत लिखा था, लेकिन समय की मर्यादा, रेणु जी ने कहा है 20 से 25 मिनट, तो मैं उसी सीमा में रह करके बात करूंगी। भाषा के इतिहास में जो भी सामग्री आज तक उपलब्ध है वह मंत्र साहित्य के रूप में है। यह निर्विवाद सत्य है कि निविद मंत्र, चार संहिताएं, ऋग्वेद, सामवेद, यजुर्वेद, अथर्ववेद के रूप में सुरक्षित हैं। जिस भाषा में मंत्रों की रचना हुई वो भाषा वैदिक भाषा कहलाती है। वही हमारी सर्वप्रथम भाषा थी। मंत्र साहित्य के साथ साथ ब्राह्मण, आरण्यक, उपनिषद भी वेद कहे जाते हैं, इसलिए इनकी भाषा भी वैदिक ही मान ली जाती है। भले ही इनकी रचना मंत्र साहित्य के बहुत बाद में हुई, तथापि भाषा, इनकी भाषा भी वैदिक ही कहलाती है। वैदिक संज्ञा यानी वेदों की भाषा के लिए सामान्य रूप से ये शब्द प्रचलित है, किंतु और भी कई नाम हैं जिनसे हम वैदिक भाषा को जानते हैं। वैदिक नाम तो आधुनिक दिया हुआ है, लेकिन वेद के समय में भी वैदिक भाषा के लिए कई नाम हमें मिलते हैं, ऋग्वेद में ही स्वयं मिलते हैं, तो उनकी चर्चा भी हम करते हैं। निघंटु में निघंटु वो ग्रंथ थे जिनमें जितने वेद के मंत्रों में आए हुए शब्द थे, उनको एकत्र करने की एक परंपरा चली थी। वो कहते थे कि निघंटु क्यों कहा उन ग्रंथों को? उन्होंने कहा निगमा इते भवंती, क्योंकि ये निगम से, ये वेदों से ला करके समामनाय समामनाय समामनातः, ये समामनाय आमनाय वेद को कहते थे। तो उन वेदों से ला ला करके ये सारे शब्द जो हैं वो इकट्ठे एक स्थान पे रखे हैं। तो एक्चुअली ये पर्यायवाची शब्द थे। जैसे गौ के, जैसे रश्मि को गौ कहते हैं तो इसके 21 नाम मिलते हैं, जलों के 25 नाम मिलते हैं। तो इस तरह ये ग्रंथ जो रचे गए उनको निघंटु कहा। सबसे पहले शब्द जो सिनोमिन सिनोनिम्स इकट्ठे किए गए। तो इनमें आज एक ही निघंटु ग्रंथ हमें मिलता है जिसका नाम है निरुक्त, जो यास्क आचार्य द्वारा लिखा गया है। तो इस ग्रंथ में जो भाषा के लिए वाक नाम कहा गया है और वहाँ वाक के नामों की, तो वाक भाषा के लिए वाक कहा है, चत्वारि वाक परिमिता पदानी, ये निरुक्त में बाद में चर्चा भी हुई कि वाक जो है वो चार उसके परिमाण हैं, क्या? नाम, आख्यात, उपसर्ग और निपात, मतलब नाउन, वर्ब और उसके प्रीफिक्स और सफिक्स, यही भाषा के अंग होते हैं। तो वो किसके हैं? वो वाक के हैं। इसलिए वाक को भाषा का पर्यायवाची माना गया या वाक का सिंबॉलिक माना गया भाषा का। इसी वाक के वहाँ सत्तावन नाम मिलते हैं। आपको जानकर हैरानी होगी कि वाक के 57 नेम्स हैं, हमें सत्तावन नाम मिलते हैं भाषा वाक के निघंटु में। तो वो नाम किस तरह के हैं मैं कुछ चर्चा कर देती हूँ। वैसे शोधार्थियों के लिए ये नाम है आपके निघंटु में, निरुक्त में अध्याय एक में ग्यारह वहाँ कंडिका है, उसमें इन नामों की चर्चा है। तो ये नाम हैं जैसे श्लोक, धारा, इढ़ा, गो, गौरी, गभीर, गंभीरा, मंद्र, मंद्राजनी, वाशी, वाणी, वणीची, वाण, पवि, भारती, धमनी, नाड़ी, मेना, मेड़ी, सूर्या, सरस्वती, निवित, स्वाहा, वग्नु, उपब्दी। मेरी आवाज आ रही है? ठीक है। मेड़ी, सूर्या, सरस्वती, स्वाहा, वग्नु, उपब्दी, मायु, काकुत, जिह्वा, घोष, स्वर, शब्द, स्वन, ऋक, होत्रा, गी, गाथा, गण, धेना, ग्ना, विपा, कशा, धिषणा, नौ, अक्षरम, मही, अदिति, शची, वाक, अनुष्टुम, धेनु, वल्गु, गलदा, सरह, सुपर्णी और वेकुर इति सप्तपंचाशत वांग नामानी। तो ये 57 सत्तावन नाम जो है वो वाक के भाषा के कहे गए हैं। तो ये देखने में आता है कि इस सूची में जो नाम बताए गए हैं, ये वैदिक साहित्य में विभिन्न मंत्रों में इन सब का प्रयोग हुआ हुआ है भाषा के अर्थ में। तो जैसे श्लोक, निवित, रिका, रिक, गाथा, ये जो है, ये आगे चल के क्या हो गए? ये आगे चल के साहित्य की एक विधा हो गए कि श्लोक एक तरह की चीज़ है, गाथा एक तरह का, अलग तरह का साहित्य है तो ये साहित्य के वाचक हो गए। लेकिन कुछ जो है वो वाक के बोलने के गुण हो गए, जैसे गंभीर, गभीर, मंद्र, ये परिभाषिक शब्द जो हैं, ये ये वाणी के गुण हो गए। इसी तरह से कुछ परिभाषिक शब्द बन गए, जैसे स्वर, स्वन, शब्द, घोष, ये जो है, ये वाणी के ये स्वर बन गए, ये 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 स्वरों के आधे और ये टेक्निकल बन गए। तो ये नाम सामान्य रूप से भाषा के लिए व्यवहार में है। इनका अध्ययन करके वैदिक भाषा के स्वरूप और अधिक स्पष्ट होंगे, ऐसी मेरी जिज्ञासा है, ऐसा मेरा मानना है। मैं यहाँ एक दो शब्दों को, जैसे मैंने वाक कहा है, इसी तरह से मैं एक आध शब्द की और चाह चर्चा करके आगे बात बढ़ाऊँगी। जैसे आर्ष, वैदिक भाषा के लिए एक अन्य पद आर्ष का भी प्रयोग किया जाता है। वेदों के रचना काल से ही इस शब्द का प्रयोग किया जाता रहा है। क्योंकि संहिताएँ मंत्रों के संकलन हैं और उन मंत्रों के दर्शन करने वाले ऋषि हैं और इन मंत्रों का दर्शन करने वाले जो ऋषि हैं वो सामान्य बोलचाल में ही इन मंत्रों को लिखते हैं, क्योंकि ऋषियों की ये उस समय की सामान्य बोलचाल की भाषा थी, तो इसलिए उन ऋषियों के द्वारा कहे हुए मंत्र जो हैं वो आर्ष ऋषियों की परंपरा से संबंधित होने के कारण उनको आर्ष कहा गया और उस भाषा को भी आर्ष भाषा बोला गया। ऋषियों के द्वारा प्रयोग की जाने के कारण वैदिक भाषा को आर्ष भाषा की संज्ञा प्राप्त की हुई। ये ध्यान देने योग्य है कि संहिताओं में यह पद नहीं मिलता। आर्ष पद बाद की संहिताओं में जो ऋग्वेद वगैरह में देखो तो आर्ष पद वहां नहीं मिला। ये बाद के लोगों ने ऋषियों की वाणी को, भाषा को आर्ष की संज्ञा दी है। इसी प्रकार ब्राह्मण ग्रंथों में भाषा के लिए आर्ष पद का प्रयोग नहीं है, किंतु परवर्ती आचार्यों ने, विशेषकर जिन्होंने सूत्र साहित्य की रचना की, उन्होंने ये कहा कि ये आर्ष प्रयोग है। उन्होंने जब भी कोई शब्द को कहा, उन्होंने कहा कि ये प्रयोग ये लौकिक नहीं है, तो क्योंकि उस समय आर्ष के अलावा भी एक भाषा जो थी वो प्रचार में थी, तो उन्होंने कहा कि ये लौकिक नहीं है, ये कौन है, ये आर्ष प्रयोग है। तो तो पता चलता है, जैसे पाणिनि ने भी कहा है, पाणिनि ने भी अपने और उनके बाद जो वैयाकरण और हुए हैं, उन्होंने भी आर्ष प्रयोग इस तरह से कहा है। तो उस समय की प्रचलित भाषा संस्कृत भाषा को अनार्ष कहा गया, मतलब जो ऋषियों के अतिरिक्त लोक में बोली जाती है, तो ये आर्ष और अनार्ष ये दो शब्द सूत्र साहित्य में हमें भाषा के लिए मिलते हैं, जो कि अनार्ष जो है यहीं से लौकिक संस्कृत वो आगे डेवलप हुई। इसी तरह से आर्ष प्रयोग संस्कृत ग्रंथों में जो प्रयुक्त हुआ उसके पीछे यही उद्देश्य था कि पूर्व ऋषियों के द्वारा प्रयोग किए गए तत्कालीन अनार्ष या संस्कृत भाषा में नहीं थे। इसी के आधार पर ग्रंथों की पूर्वपरता सिद्ध होती है कि पहले का कौन ग्रंथ है और बाद का कौन ग्रंथ है। इस तरह से ऋग्वेद प्रातिशाख्य में कहा है, प्राक चा अनार्ष अदिति करणात्, तो प्राक और पहले और बाद के लोगों को ध्यान में रखते हुए ये आर्ष और अनार्ष शब्द इस्तेमाल हुए हैं भाषा के लिए। इसी तरह से भाषा के लिए एक शब्द और प्रयोग हुआ है, उसका नाम है छंदस या छांदस। वेदों में भाषा को छंदस नाम से भी जाना जाता है। एतक ऐतरेय आरण्यक में छंद पुरुष का उल्लेख है, जिसमें कि अक्षर हैं, क्योंकि कोई भी भाषा अक्षरों के बिना नहीं होती, इसलिए छंदस से यहाँ अभिप्राय भाषा से ही है, जो कि वैदिक भाषा थी। प्रातिशाख्यों तथा पाणिनि के द्वारा भी वैदिक भाषा के लिए छंद शब्द का प्रयोग किया गया है। ऋक प्रातिशाख्य में स्पष्ट रूप से लिखा है कि जो व्यक्ति छंद भाषा जानना चाहता है उसे गुरुत्व, लघुत्व, साम, ह्रस्व, दीर्घ, प्लुत आदि का ज्ञान अवश्य होना चाहिए। तो यह वेद की छंद भाषा का स्पष्ट प्रमाण है। इसी प्रकार वाजसनेयी प्रतिशाख्य में भी पदरचना सिद्धांत को संस्कार कहा है कि जिसको संस्कार है उसे छंद भाषा कहा जाता है। तो छंद भाषा में संस्कार किसका है? ह्रस्व उच्चारण, दीर्घ उच्चारण, लोप, संधि, आगम, ये सारे गुण जो हैं ये छांदस कहलाए। पाणिनि ने भी इसका प्रयोग किया है। और अगर आप देखें पाणिनि की पुस्तक अष्टाध्यायी है उनका ग्रंथ, तो उसमें जो प्रयोग लौकिक भाषा में नहीं होते उन प्रयोगों को उन्होंने कहा है बहुली छंदसम। तो ये छंदसम बहुली या बहुली छंदसम इस तरह का प्रयोग मिलता है कि ये प्रयोग जो है ये लौक भाषा में तो नहीं हो रहा, लौकिक संस्कृत में तो नहीं हो रहा, इसका प्रयोग कहाँ हो रहा है? इसका प्रयोग छंदसी मतलब वैदिक भाषा में होता है। तो यहाँ ये स्पष्ट हो गया कि वैदिक भाषा के लिए छंदस शब्द का प्रयोग भी हुआ है। इसी तरह से अन्वाध्याय, स्वाध्याय आदि कई ऐसे शब्द हैं जो कि भाषा के लिए प्रयोग में होते हैं। तो निघंटु ने जो लिस्ट बताई है सत्तावन, मैं विस्तार भय से उन सब की चर्चा नहीं करूँगी, हालाँकि उन विषय में भी मैंने लिखा था। तो मैं उस बात की चर्चा करूँगी कि ये जो कहा है संस्कार संस्कार जो कहा है वो अक्षरों का संस्कार है और उसी संस्कार से आगे क्या बना, पाणिनि ने और पहले जो थे वो भाषा के लिए ग्रामर ग्रंथ नहीं बने। पाणिनि ने जो संस्कार, जो भाषा लिखी उसका नाम संस्कृत इसी संस्कार शब्द से आया है। जब अक्षर का संस्कार कर दिया जाता है तो वो कोई पद बन जाता है। जब उन पदों के सिद्धांत निर्धारित हो गए, उनके सूत्र निर्धारित हो गए, तो वो भाषा क्या हो गई, वो संस्कृत भाषा हो गई। एक्चुअली वो वेद से अलग नहीं थी, वो वैदिक भाषा ही थी, लेकिन अंतर उसमें एक बहुत बड़ा अंतर था। वैदिक भाषा की विशेषता जो है वो ये थी कि वेद में अक्षर है, स्वर है और उसका उच्चारण है, मंत्र है। तो जहां एक तो उसका स्वर है, दूसरा उसका विषय जो है वो मंत्र है, और तीसरा जो है वो उसका अर्थ निर्धारण है। तो यहाँ जो विशेषता है वो स्वर की विशेषता है। संस्कृत और वैदिक भाषा में जो ऋग्वेद आदि हम देखते हैं, उनका लिटरेचर अगर हम देखते हैं उसमें फर्क है। उसमें क्या है कि उदात्त, अनुदात्त, स्वरित और फिर कृष्ट, प्रथम, द्वितीय, तृतीय, मंद्र आदि स्वार्य, ये स्वर जो हैं ये वेद के अपनी विशेषता है उस समय। इसलिए जब वेदों की मौखिक परंपरा चली, पठन पाठन की परंपरा तो थी, लेकिन जब वो साक्षात्कार ऋषियों ने जिन्होंने किया था, उन्होंने उपदेश के द्वारा अपने इन सब मंत्रों को संकलन करके आगे बढ़ाना चाहा, तो उन्होंने मौखिक परंपरा का सहारा लिया और कोई साधन नहीं थे, ये श्रुत विद्या थी। तो इनको अंतेवासी जो पास में आता था गुरु, उस गुरु के उसी को ही पढ़ाया जाता था। तो उस समय सबसे पहले किस चीज पे बल दिया गया? उच्चारण पे बल दिया गया। वो वो जो उच्चारण पे बल दिया गया वो स्वर ही था। तो यहाँ से हम सब संगीत के विद्यार्थी जानते हैं कि जो संगीत का उत्स जो है वो वेद ही है। तो वेद में कोई भी ऋचा का उच्चारण बिना स्वर के नहीं होता था। ये सबसे बड़ा उदाहरण है संगीत और साहित्य के बिल्कुल एक रूप होने का।
तो वहाँ जो उच्चारण किया गया, उदात्त, अनुदात और स्वरित, ये स्वर जो थे, ये स्ट्रेस एक्सेंट भी थे और ये पिच एक्सेंट भी थे। स्ट्रेस का मतलब कि ये बलाघात के स्वर थे जिससे कि अर्थ निर्धारण होता था, और जो पिच एक्सेंट होते हैं वो वाणी का उतार चढ़ाव है, उससे उसमें मधुरता आती है और उसका एक आकर्षण जो रस रूप उसका बनता है वाणी का, वो स्वरों के उतार चढ़ाव से बनता है। तो इसलिए जो वेद के स्वर हैं वो स्ट्रेस एक्सेंट भी हैं, उदात्त, अनुदात्त और स्वरित प्रचित भी था। और इनका प्रयोग किस तरह से इनको करना है, इनका एक सीक्वेंस था कि पहले अनुदात्त एक पद में आएगा, फिर उदात्त आएगा, उसके बाद स्वरित आएगा। और कभी-कभी जब स्वरित के बाद उदात्त आ जाता है तो वो स्वर कंप हो जाता है। कंप की व्याख्या आगे जाकर के संगीत शास्त्र में हुई, स्वरस्य कंपो गम, स्वरस्य कंपो गमका, जिसका नाम गमक हुआ। तो ये गमक स्वर का कंसेप्ट जो है ये कंप स्वर से ही आया है। तो इस तरह जो ये उच्चारण के स्वर थे वो अर्थ निर्धारण के लिए थे, और जो उसकी विशेषता पिच की थी, जो उसमें मॉड्यूलेशन थी, ऊंचा नीचापन था, वो उसके खूबसूरती, वो उसका सांगीतिक पक्ष था। तो इस तरह से इसलिए सबसे पहले पहले क्या हुआ कि जो आचार्य अलग अलग जगह पे रहते थे, इतने साधन नहीं थे, तो उस समय अलग अलग जगहों पर वो विचार हुआ। तो उस विचार के कारण जो अलग अलग वो प्रति परिषदें बनी जहाँ संगोष्ठियाँ होती थी, तो ताकि मंत्रों का वो उसी तरह से उच्चारण उसको वो संभाल सकें। तो अर्थ वाले जो लोग थे उन्होंने तो मंत्रों के व्याख्यान लिखे जो ब्राह्मण आदि ग्रंथ मिलते हैं, लेकिन एक वर्ग ऐसा था जिन्होंने पूरे पूरे वेदों को कंठस्थ करने का श्रम किया और तप किया। तो पहले पहले इसलिए प्रतिशाख्य ग्रंथ लिखे गए, ऋग्वेद प्रतिशाख्य, सामवेद प्रतिशाख्य, तो और उसके साथ साथ शिक्षा, और जो कॉमन थे ये तो अलग अलग शाखाओं से संबंधित थे, लेकिन जो कॉमन थे उनको शिक्षा कहा गया। तो शिक्षा में क्या चीज आनी चाहिए? तैत्तिरीय उपनिषद में कहा है शिक्षा को, शिक्षा व्याख्या श्यामा, हम शिक्षा की व्याख्या करते हैं। तो शिक्षा में क्या पढ़ाना है? वर्ण, स्वर, वर्ण पढ़ाना है, उसके बाद उसका स्वर क्या है, मात्रा, उसका टाइम ड्यूरेशन क्या है, बल, उस पे स्ट्रेस कितना है, क्या क्या अर्थ निकलेगा उसका, साम, उसका विस्तार क्या है, और संतान। तो शिक्षा व्याख्या श्यामा वर्ण स्वर मात्रा बलम साम संतान, यही शिक्षा थी। तो ये शिक्षा मतलब विषय क्या पढ़ाया जा रहा है? विषय तो वो ऋचाएं हैं और पढ़ाया कैसे जा रहा है? स्वर के अनुसार पढ़ाया जा रहा है। इसीलिए शिक्षा और प्रातिशाख्य ये सबसे पहले भाषा के एक तरह के ग्रामर जो बनी, ये यही बनी कि किस स्वर का कैसे उच्चारण करना है, किसको दीर्घ करना है, किसको कितना मात्रा काल होना चाहिए, किसका कितना लोप होना है, ये सब शिक्षा ग्रंथों में हुआ। उसके बाद जो आए वो आए निरुक्त, जिसकी मैंने अभी चर्चा की है, निघंटु। तो निघंटु ग्रंथ आए, उन्होंने उनके जो वेदों में शब्द आए हुए थे, ऋचाओं में, ऋग्वेद में हो चाहे, मुख्य रूप से ऋग्वेद ही था, क्योंकि सामवेद जो है वो ऋग्वेद की ही ऋचाएँ गाई जाती हैं, उसी का ही एक संकलन है। तो उन मंत्रों को जो एक्सप्लेनेशंस हैं वो तो ब्राह्मण आदि ग्रंथों में हुई, लेकिन जो उसके उच्चारण है उसकी विशेषताएँ बताई और उनके एक्सप्लेनेशंस के लिए एक जैसे अर्थ वाले सारे शब्दों को इकट्ठा करके सिनोनिम्स जिसको हम कहते हैं वो निघंटु बने। तो निरुक्तों में उनको शब्दों को इकट्ठा भी किया गया और उन शब्दों की निर्वचन भी किए गए। निर्वचन होता है एटमोलॉजी, ये ग्रामर से पहले की ब्रांच है। इसके बाद वैयाकरण पैदा हुए, मतलब भाषा जो है वो प्रचार में आ गई थी, क्योंकि जब निर्माण होता है किसी चीज का, उसमें सिद्धांत हमेशा आर्ट और लैंग्वेजेस में पीछे पीछे चलता है हमेशा। पहले कला अनु जो होती है वो प्राकगामिनी होती है और सिद्धांत उसका अनुगामी होता है हमेशा। तो जब सिद्धांत बनने लगे कि ये शब्द कैसे बना है, शब्द को कैसे रखा जाएगा, क्या उसका फोनेटिक्स उसके क्या है, मॉर्फोलॉजी उसकी क्या है, इस तरह के से जब उसका विचार होना लगा तो ध्वनि की तरह से भी संज्ञा, सर्वनाम और इस तरह की दृष्टि से विचार होने लगा, तब जाकर के वैयाकरण ग्रंथ हुए। तो बहुत से वैयाकरण आए, लेकिन पाणिनि एक ऐसे वैयाकरण थे जिन्होंने देखा कि वेद का तो बहुत ही विस्तृत व्यवहार है और जो आम अब लोग की भाषा हो गई है उसका संस्कार करके, उसमें जो संस्कार हैं, संस्कार मतलब जो ये वृद्धि और गुण, लघु, संध्या, सर्वनाम, ये सारे जो अक्षर के जो संस्कार हैं, इनको इकट्ठा करके सूत्रबद्ध किया, तो वहां से वो भाषा क्या हुई, वो लौकिक भाषा थी, लेकिन अब वो संस्कृत हो गई। और आगे जाके आज की जब भाषा में हम बात करते हैं तो हम उसको क्लासिकल संस्कृत कहते हैं। जिस तरह गांधर्व संगीत था वेद के समय में, आगे जाके वो शास्त्रीय संगीत हो गया, उसी तरह से ये लोक भाषा जो थी ये संस्कृत भाषा हो गई, क्योंकि इसके सिद्धांत अब बने हुए थे। तो इस कारण से ये भाषा एक तरह का उसका स्थिरीकरण हो गया, उसका ध्रुवीकरण हो गया। और आगे कालों तक, बहुत दीर्घ काल तक आगे जो ग्रंथ लिखे जाते रहे वो संस्कृत भाषा में मुख्य रूप से लिखे जाते रहे। तो लोगों को भ्रांत धारणा ये रही कि वेद की भाषा और संस्कृत भाषा ये एक ही है, भले ही इनका लिपि एक है, भले ही इनकी शब्द और वाक्य रचना कई जगह एक है, लेकिन संस्कृत जो वैदिक भाषा है वो थोड़ी और समृद्ध और विस्तृत है, और जो लौकिक संस्कृत है वो नियमबद्ध पूरी तरह से वो सिद्धांतबद्ध हो चुकी हुई है। दूसरा जो बहुत बड़ा भारी फर्क है उसमें संस्कृत भाषा का अगर आप साहित्य देखते हैं, चाहे वो शकुंतला नाटक है, कुमार संभव है या मेघदूत है या और भी वेणी संघार, जो भी आप संस्कृत भाषा का साहित्य पद्यात्मक देखते हैं उसमें कहीं स्वर नहीं है। सबसे बड़ा फर्क यही था कि जो वैदिक भाषा में स्वर की विशेषता थी, जो संगीत उसके साथ मिला हुआ था, यहाँ आकर के वो संगीत उससे अलग विकसित हो गया। यूं तो कहा भर्तृहरि ने, साहित्य संगीत कला विहीना साक्षात पशु पुच्छ विषाणहीना, लेकिन वो संस्कृत भाषा के लोगों ने गीति काव्य आए या पद्यात्मक थे, लोगों ने गाया उसको जरूर, स्तोत्र साहित्य आया गाया जरूर, लेकिन उसके पीछे इस तरह से जैसे वैदिक ऋचाओं पे स्वर निर्धारित था वैसा स्वर निर्धारण नहीं था। और आगे जाके जो काव्य शास्त्री जो हुए जैसे मम्मट आदि, इन्होंने तो कह दिया काव्य मार्गे स्वरो न गण्यते, काव्य में स्वर का कोई स्थान नहीं है। तो यहाँ से ये वेरिएशन जो है वो आई है। ये नीति निर्धारकों को जो पाठ्यक्रम बना रहे हैं उनको इस इतिहास को अवश्य कहीं ना कहीं जो है पाठ्यक्रमों में डालना चाहिए, ताकि अब आगे रिसर्चेस जो हों तो वो इस दृष्टि से अवश्य हों। तो अब काव्य मार्गे स्वरो न गण्यते तो कह दिया, लेकिन फिर उसका उच्चारण जो होगा उसको सब अर्थ को कैसे जानेंगे? तो वहां पे जो प्रधान हुआ वो हुआ काकू। संगीत में भी जो है वो काकू ने बहुत स्थान लिया। तो वो काकू भेद से, जिसको वक्रोक्ति भी कहा गया साहित्यकारों ने कहा, तो काकू भेद से उस भाव को जानने का तरीका अब काकू था, जबकि वेद में भाव को जानने का तरीका क्या था? स्वर था। स्वर भेदेन अर्थ भेदा, स्वर का भेद अगर होता है तो अर्थ का भेद हो जाता था। उदात्त की जगह अनुदात्त लगा है। जैसे मैं एक पद बताती हूँ, ब्रह्म शब्द है, ब्रह्म शब्द ज्ञान का वाचक है, जबकि उसमें आदि उदात्त है। जब पहले उदात्त है और उसके बाद स्वरित है, यानी पहले तो पहला जो ब्र है उसमें कोई चिन्ह नहीं है, और जो ह है उसके ऊपर एक खड़ी लकीर है, वो स्वरित का चिन्ह होता है नोटेशन में। तो वो ब्रह्म शब्द जो है ये ज्ञान का वाचक है, लेकिन यही ब्रह्म शब्द अगर अंतोदात्त हो जाएगा, मतलब उदात्त जो है अगर अंत में चला जाएगा, तो मतलब ब्र पर उदात्त की जगह अनुदात्त अगर है तो ह पे जो है वो उदात्त हो जाएगा। तो अंत में उदात्त होने से इस ब्रह्म का अर्थ जो है वो जो यज्ञ में एक कुशा के लिए, मुट्ठी भर कुशा के लिए इस्तेमाल होता है, दर्भ मुष्टि कहते हैं उसको, तो एक मुट्ठी भर घास के लिए इस्तेमाल होता है। अब देखिए आदि उदात्त ब्रह्म और अंत उदात्त ब्रह्म, इसमें जमीन आसमान का कहाँ ज्ञान और कहाँ घास की एक मुट्ठी, कितना आ, वो है, फर्क हो जाएगा। तो मेरा कहने का मतलब ये है कि जब हम स्वरों को लेते हैं, अब जैसे छंदस भी है, उस समय भाषा के लिए था, आगे जाकर के छंद क्या हो गया, छंद एक गान की विधा हो गई। मध्यकाल में आप देखिए तुलसी जी का रामचरितमानस उठा करके देखिए, उसमें दोहा, चौपाई, छंद एक गाने की एक साहित्यिक विधा हो गई है जिसको कि एक विशेष लय में गाया जाता है। तो इस तरह अगर हम भाषा को आज की दृष्टि से देखें तो आज जिस चीज़ का अर्थ जैसा हमें दिखाई पड़ता है वो उसका, उस भाषा का प्राचीन काल में या मध्य काल में या उससे पूर्व काल में नहीं था। तो इस तरह से जो साहित्य लिखे जाते रहे हैं, हम लोगों ने इतिहास जो जाना है वो भाषा उसमें एक बहुत बड़ा अहम उसका रोल है, उसकी भूमिका है कि हम लोग साहित्यकार वैसे अच्छे नहीं हैं, लेकिन जो साहित्य है वो बताता है कि संहिताएं जो हैं वो पहले की हैं, ब्राह्मण ग्रंथ संहिताओं की एक्सप्रेशन है तो नेचुरली बाद के हैं, आरण्यक और उपनिषद ये जो भावना है, जो ज्ञान मार्गी शाखा है जो मोक्ष तक लेके जाती है, अध्यात्म चिंतन की जो शाखा है, तो ये बाद का ही चिंतन है। इसी तरह से फिर पुराण, फिर महाभारत, गीता, रामायण, ये सारी क्रोनोलॉजी हमें साहित्य के माध्यम से ही मालूम होती है। तो अब तीसरी चीज, स्वर की तो मैंने बात की, और दूसरी चीज ये है कि विषय, हमारी संस्कृति। तो ये जितने भी वेद मंत्र हैं ये सारी हमारी सांस्कृतिक धरोहर है। इनमें मुख्य रूप से तो स्तुतियां हैं, लेकिन विवाह प्रथा कैसी होगी, वाणी कैसी होनी चाहिए, आपस का व्यवहार कैसा होना चाहिए, मेरा भारतवर्ष कैसा है, कृषि के लिए मुझे क्या चाहिए, अहंकारु, मैं तो देखिए वो कृषि करता हूँ और मेरा बेटा जो है वो बुनकर है, मेरा फलां जो ये, मतलब ये जो कौशल हैं जिनकी आज हम कहते हैं कि स्वदेश और कौशल, तो ये सारे कौशल जो हैं ये हमें अपनी कलाओं के माध्यम से, अपने साहित्य के माध्यम से उस उस काल के दिखाई देते हैं। लेकिन वेद की अगर हम बात करते हैं तो जो वैदिक मंत्रों में जिस तरह के सिद्धांत संगच्छध्वम संवदध्वम या सर्वे भवन्तु सुखिना, हाँ, सर्वे भवन्तु निरामया, सर्वे भद्राणि पश्यन्तु मा कश्चित् दुख भाग भवेत्, सब लोग सुखी हों, ये विश्व बंधुत्व की भावना या वसुधैव कुटुंबकम की भावना, ये सारे जितने मानवीय मूल्य हैं, ये इन सबको अगर हमने मूल रूप में जानना है तो वो कहाँ मिलेगा? वो हमें साहित्य में मिलेगा। और साहित्य में भी अगर हम वैदिक साहित्य को भी उस पाठ्यक्रमों में कुछ कुछ अंश उसके अगर हम उसका समावेश करते हैं तो संगीत के इतिहास को जानना, साहित्य के इतिहास को जानना और अपनी ह्यूमन वैल्यूज़ जो जिसके कारण भारत वंद्य है। आज क्यों सारा विश्व जो है वो मोदी जी मोदी जी को देखता है? मोदी जी एक शख्स हैं, व्यक्तित्व हैं, लेकिन मोदी जी के पीछे जो भावना है वो हमारी सांस्कृतिक चेतना है जो बोलती है, वो बंधुत्व की भावना है, जो परोपकार की भावना है। मोदी जी एक व्यक्ति नहीं है, मोदी जी हमारी संस्कृति का प्रतिनिधित्व करने वाला एक करेक्टर है, जो हमारी सारी संस्कृति, हमारी सोच को बताता है कि हमें दूसरे की सहायता करनी चाहिए। दुश्मन देश भी पाकिस्तान आज सहायता माँगता है, भारत भारत की ओर देखता है। क्यों? क्योंकि हम उदार हैं, क्योंकि हम दयावान हैं। यहाँ के तीन सिद्धांत हैं जो वैदिक ऋषियों ने कहे थे। एक तो ये कि तपसा ब्रह्म विज्ञासस्य, कि तपस्या के द्वारा सब कुछ प्राप्त करना है, श्रम से प्राप्त करना है। दूसरा भाव हमारा सांस्कृतिक क्या है? इदं न मम, ये मेरा नहीं है। आप यज्ञों में देखिए, रेणु जी रोज यज्ञ करती हैं, मैं भी उस परंपरा में हूँ। तो हमेशा जब आहुति देते हैं कहते हैं इदम सूर्याय नमः इदं न मम। तो ये सूर्य के लिए है, ये मेरे लिए नहीं है, ये चंद्र के लिए है, ये मेरे लिए नहीं है, ये वायु के लिए है, ये मेरे लिए नहीं है, ये भूत, ये प्राणियों के लिए है, ये मेरे लिए नहीं है। तो सबके साथ सहभाव से, सहनो भुनक्तु वाला भाव जो है वो हमारी भारतीय संस्कृति, वो वैदिक संस्कृति का ही उद्देश्य है, जो वैदिक संस्कृति का ही वो एक सिद्धांत है। तो सबको मिलना चाहिए, समभागी होने चाहिए, सब लोगों को प्राप्त होना चाहिए और अपने में बजाय उसके उसको इकट्ठा करने की जो भावना होती है उसकी बजाय उसको बांटने देने की भावना जो है वो एक तो तप और दूसरा दान, त्याग। तो ये भावना जो है ये हमारी संस्कृति की ही विशेषता है। और फिर तीसरा परस्पर सहभाव, विश्व बंधुत्व की भावना। तो यहाँ अब आज कहते हैं इतने धर्म है, इतनी बोलियां हैं, इतना ये है, कैसे करें? नहीं, ऐसा कुछ नहीं। अगर हम इन सारे शब्दों को जो वैदिक भाषा के लिए मैंने प्रयुक्त शब्दों का उल्लेख किया है, विस्तार तो नहीं कर पाए, लेकिन उन सबको अगर हम देखते हैं तो वहाँ वैदिक मंत्र आता है, नाना भाषा विवाचसम यत्र विश्व भवति एक नीड़म। कि वेद के समय में भी आर्ष भाषा इसीलिए कहना पड़ा कि जिस भाषा में ऋचाएं रची हुई हैं वो आर्ष हैं, बाकी सामान्य लोगों में भाषा तो हमेशा विकास होगा, वो विकसित हो गई थी। तो अलग अलग डायलेक्ट जो हैं वो हमारे वेद के समय भी थे।
और उन सारे डायलेक्ट्स को क्या कहा है कि नाना भाषा विवाचसम, लोग उस समय भी अलग अलग भाषाएँ बोलते थे, लेकिन कैसे रहते थे? यत्र विश्व भवति एक नीड़म। और जहाँ सारा संसार जो है वो एक घोंसले की तरह जाकर के रहता है, ऐसा मेरा भारतवर्ष है। तो यहाँ भाषा भी अलग है, वर्ण भी अलग है, जलवायु भी अलग है। जहाँ छह ऋतुएँ आती हैं, जहाँ यज्ञ यूप गाड़े जाते हैं, जहाँ दो खेती होती है जौ की और गेहूँ की, तो ये दो खेती होती, वो मेरा भारतवर्ष है। लेकिन अगर आप देखिए आज सारी जगह में ऐसा नहीं है। वो सप्त सिंधु प्रदेश की बात थी, लेकिन हमारा जो कल्चर है वो सुदूर दक्षिण तक जाकर के फैला। लोगों ने गलत अर्थ लिए कि वो आर्य थे, तो आर्य भाषा थी, भाषा के लिए आर्य शब्द भी इस्तेमाल हुआ बाद में, लेकिन वो आर्य शब्द कहाँ इस्तेमाल हुआ? वो आर्य इसलिए कहा कि वो लोग जो थे, ऋषि लोग जो थे, उनमें ऐसे गुण थे, तो उन गुणों के कारण वो आर्य थे, वो श्रेष्ठ थे। तो आर्य जो है यहाँ विशेषण है, जहाँ कोई रेस का प्रतीक नहीं है। और जो लोगों में ऐसे गुण नहीं है, वो आज भी हम कहते हैं कि ये शिष्ट है, ये अशिष्ट है, लेकिन कोई अनार्य अलग से रेस नहीं है, कोई गोरे काले का रंग भेद नहीं है वेद में, कोई भाषा का भेद नहीं है, कोई स्थान भेद नहीं है। तो ये विश्व बंधुत्व की भावना जो है ये वेद की है। और मैं लास्ट में यही कहना चाहती हूँ, अंत में मैं यही विनय करना चाहती हूँ कि जहाँ नीति निर्धारण हो रहे हैं, जहाँ भाषाओं की बात हो रही है, वहाँ इन भाषाओं के इतिहास का एक, भले ही वो बंगाली हो, भले वो पंजाबी हो, भले वो उर्दू, कोई भी भाषा हो, लेकिन भाषाओं के इतिहास को अगर हम मूल की तरफ जाते हैं तो सभी भाषाओं का मूल वैदिक भाषा है, इसमें कोई संदेह नहीं है। तो इनको भी विषयों को इसको समावेश करना चाहिए पाठ्यक्रमों में, और जो लोग हैं उनका लाभ उठाना चाहिए। इन्हीं शब्दों के साथ मैं नीति निर्धारकों के प्रति अपनी उच्च भावना और सम्मान जताते हुए ये अवश्य कहूँगी कि वैदिक भाषा को अपनाएं, वेद को अपनाएं, संस्कृत को अवश्य अपनाएं, क्योंकि वेद के बाद संस्कृत ही मूल भाषा है, उसको जरूर अपनाएं। हमारी संस्कृति इसी में छुपी है और हमारा संगीत इसी में छुपा है। धन्यवाद।
हाँ मैडम बहुत सार्थक और बहुत उपयोगी आपका।